नमस्कार, पायस आयुर्वेदा की खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ कीर्ति कंसल और स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इंदरजीत कौर। बहुत बहुत स्वागत है मैम आपका।
Thank you.
आज अगर देखा जाए तो मोबाइल फ़ोन के बिना हम अपनी ज़िंदगी की कल्पना नहीं कर सकते और अगर देखा जाए कि मोबाइल फ़ोन को अगर हम देखते हैं तो ऐसे लगता है कि हर वक्त फ़ोन की घंटी बज रही है और ये घंटी शायद हमारे लिए खतरनाक साबित हो सकती है। और सिर्फ मोबाइल फ़ोन ही नहीं, एसी, फ्रिज, ये सभी चीज़ें हैं, ये हमारी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं बड़ी समस्याएँ लेकर आ सकती हैं क्योंकि इनसे निकलती है इलेक्ट्रॉनिक रेडिएशन। तो आज के अंक में हम इसी विषय पर बात करने वाले हैं। इलेक्ट्रो रेडिएशन के विषय में कल भी हमने बात की थी और इस इसके बारे में हमने जाना था कि इससे सिरदर्द होता है, चश्मे लगने की बीमारी सामने आती है। तो आज हम बात करेंगे कि किस तरह से ये हमारे मस्तिष्क को प्रभावित करती है। जी मैम।
हाँ, कल हमने जनरल सा एक लिया था टॉपिक, है ना, कि ये इफ़ेक्ट करती है हमें। आज मैं ये एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगी ताकि हम लोगों को समझ आ जाए कि ये कैसे अफेक्ट कैसे करते हैं। हर इंसान को लगता है कि इनका कैसे इफ़ेक्ट हो सकता है, मतलब ये ब्रेन को कैसे इफ़ेक्ट कर सकते हैं। तो होता क्या है, जब ये वेव्स हमारे, जब हम लोग रीड करते हैं, मैसेजेस रीड करते हैं या कुछ भी देखते हैं, तो ये एंटर करती हैं, हमारी आईज से एंटर करती हैं, हमारे जो मैंने कल भी बताया था थर्ड आई पे काफ़ी एम्फेसाइज हमने किया था। तो ये जब एंटर करती हैं, ये हमारे ब्रेन पे इफ़ेक्ट करती हैं। हमारे ब्रेन का मेन पोर्शन उसको रीड करने पे लगता है। जब बहुत ज़्यादा कॉन्स्टेंटली हम ब्रेन को यूज़ करते हैं, किसी भी चीज़ के लिए यूज़ करते हैं, तो होता क्या है, वो हमारे जो ब्रेन का ओवर एक्टिवेशन होना शुरू हो जाता है। ओवर एक्टिवेशन किसी भी चीज़ का है तो आप सोचो कि कभी कई कई बार कोई प्रैक्टिकल करके भी देख सकते हैं कि अगर आप पढ़ते पढ़ते या मोबाइल यूज़ करते करते अगर आप आईज़ क्लोज करोगे तो आप देखोगे वो जो आप देख रहे थे वही आपके दिमाग में है, आंखों के आगे अंधेरा आ जाता है और वही इमेजेस चलती रहती हैं।
एकदम से अंधेरा आ जाता है, अंधेरा आ जाता है। जी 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 जी
तो जब आप लोग रिलैक्स भी करते हो तो माइंड आपका काम करता रहता है।
जी।
तो जितना उसको रेस्ट करने के लिए चाहिए उतना टाइम दिमाग को नहीं मिल पाता है। एक तो इसलिए नहीं मिल पाता,
मैम, कई बार इस तरह की समस्याएं वैसे हमें भी देखने को मिली है कि हम मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करते हैं और सडनली जब हम आंखें बंद करते हैं तो एकदम से अंधेरा आ जाता है। तो क्या ये भी कोई एक बीमारी है?
अंधेरा आ जाता है। हम इसको बीमारी नहीं कह सकते, हम इसको कहते हैं कि ब्रेन को उस फेज़ से दूसरे फेज़ में जाने के लिए थोड़ा सा टाइम लेना पड़ता है, क्योंकि वो रॉड्स एंड कोन सेल्स जिन जिनको भी है नॉलेज होगी, they can understand कि वो एक लाइट से हम लोग जब डार्क में जाते हैं तो वो ब्रेन को भी वर्क करना पड़ता है, तो वो एक फ्रैक्शन ऑफ सेकंड उसको लगता है कई बार एडजस्ट होने में।
जी। जी जी जी।
तो जब हम लोग बहुत ज़्यादा हर चीज़ को मतलब ओवर यूज़ करते हैं, वो चाहे मशीनरी है, वो चाहे हमारी बॉडी के पार्ट्स हैं, वो चाहे हमारा ब्रेन ही है, तो आयुर्वेदा में अगर माना जाए तो वात प्रकोप होना शुरू हो जाता है। तो जैसे कि पहले भी हमने बताया कि वात प्रकोप जो है उससे 80 डिजीजेज मैंने बताई थी कि सबसे ज़्यादा मेन रीज़न जो है वो वात के कारण आते हैं। तो वात क्या करता है, हमारे ब्रेन की जो नर्व्स है, क्योंकि ब्रेन ने हमारे सारी नर्वस सप्लाई करनी है, यहीं से मैसेजेस जाते हैं हमें कि हमने ये पैर उठाना है या हाथ उठाना है या हमने लिखना है, तो सारे मैसेजेस ब्रेन से जाते हैं। अब ब्रेन को हमने लगा लिया दूसरी साइड पे, तो वो अपना वर्क नहीं कर सकता उतना प्रॉपरली। वात प्रकोप से क्या होता है, आपकी नर्व्स जो हैं, नर्व्स की इलास्टिसिटी ख़त्म होनी शुरू हो जाती है। वो जो जैसे हम लोग कुछ भी कर, काम करते हैं, उससे वो एक बार वर्क किया किसी चीज़ ने, वो दोबारा अपनी पोजीशन पे आ जाता है। जब हम लोग सोचते हैं या कोई भी एक्टिवेशन हम लोग करते हैं तो जो नर्व्स हैं वो अपना काम करके दोबारा अपनी पोजीशन पे आ जाती हैं। तो जब लोग हम लोग जैसे हम लोग रबड़ को भी यूज़ करते हैं उसको एक पॉइंट से ज़्यादा स्ट्रेच कर देते हैं, वो टूट जाती है। तो same is the case with nerves. Nerves के साथ भी ऐसे हो जाता है कि नर्व्स अपना जो काम है वो उसके बाद वो एक टाइम पे आके वो बिल्कुल रिलैक्स हो जाता है। तो आप देखोगे कि बहुत ज़्यादा जैसे पार्किंसंस है या जितनी भी मेजर डिजीज़ेज़ जो हमें क्रॉनिक डिजीज़ेज़ होती हैं, वो उस स्टेज जब हमारी नर्व्स पहुंच जाती हैं, इलास्टिसिटी ख़त्म हो जाती है, वो वहाँ पे जाके हमें दिक्कत होती है। तो वात प्रकोप में बता रही थी, वात प्रकोप से एक तो नर्व्स उनकी इलास्टिसिटी ख़त्म हो जाती है, दूसरी उसके ऊपर एक लाइनिंग होती है। जैसे आ, मैं लेमैन लैंग्वेज में समझाऊं, जैसे हम लोग इलेक्ट्रॉनिक वायर्स लेते हैं ना, वायर्स के ऊपर आप देखोगे कि कॉपर अंदर की अंदर की वायर कॉपर की है और ऊपर एक लाइनिंग देते हैं हम लोग, उसको हम माइलिन शीथ बोलते हैं, जो हमारी नर्व्स के ऊपर होती है। तो जब कोई भी चीज़ जब वहाँ पे ल्यूब्रिकेशन नहीं रहेगी तो नेचुरली क्रैक हो जाती है। हम लोग देखते हैं पैर की एड़ियाँ भी जब वात मतलब ड्राइनेस होती है तो वो क्रैक होना शुरू हो जाती है। आप सोचो कि ये ऐसे क्रैक होती हैं तो वो इतनी सेंसिटिव जो पार्ट है हमारे ब्रेन के, वो वो कितना इफ़ेक्ट होते होंगे, है ना। तो वहाँ पे वो जो ब्रेकेज होने शुरू हो जाती है तो हमें जैसे सो कई बार आ, हम कंप्लेंट आती है कि हम मोबाइल को पकड़ा होता है, हमारा हाथ हो जाता है तो वो क्या हो, वो वही हो जाती है कि हमारी नर्व्स जो थक जाती हैं और वो अपना जो काम प्रॉपरली नहीं कर पाती।
जी।
तो धीरे धीरे क्या है, जैसे जो हमारे ब्रेन में ही हार्मोनल जो सिक्रीशंस वहीं से होनी है, हमारी सारी एंडोक्राइन ग्लैंड्स वहीं पे हैं हमारे, है ना। तो एंडोक्राइन ग्लैंड्स हैं वो भी श्रिंक होना शुरू हो जाती हैं। ग्लैंड्स है, वात का जो काम है श्रिंकिंग का है, मेनली कोई ड्राइनेस का है, तो वो जब श्रिंक होना शुरू हो जाएंगी तो नेचुरली उनका भी काम अ, कम होना शुरू हो जाएगा।
तो ये समस्याएँ हैं जितनी भी आपने हमें बताई कि एड़ियाँ फट जाना या फिर हाथ का सो जाना या फिर आँखों के आगे धुंधलापन आ जाना, ये लग ये कितनी समस्याएँ हैं कि आज के टाइम में हम मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं, टीवी को इतने नज़दीक से देख रहे हैं, लगातार फ्रिज का इस्तेमाल कर रहे हैं, एसी का इस्तेमाल कर रहे हैं।
हम्म।
और इसी के साथ एक ज़रूरी सूचना ये भी है कि जितने भी दर्शक ये कार्यक्रम देख रहे हैं फ़ोन लाइन के ज़रिए हमारे साथ जुड़ सकते हैं। मैम, हम रेडिएशन के ऊपर बात कर रहे हैं, तो आप हमारे दर्शकों को ये बताइए कि स्टेप बाय स्टेप इसमें क्या कुछ समस्याएं सामने आती हैं।
मेनली यहीं से शुरुआत होती है हमें। होता क्या है कि जब हम लोग बहुत ज़्यादा सिटिंग, आज की डेट में देखा है मैंने ज़्यादा काम सिटिंग का है, फिज़िकल लेबर उतनी नहीं रही जितनी पहले थी। अ, तो क्या होता है लैक ऑफ, जैसे वो हार्मोन्स की बात करते हैं तो जो हार्मोन्स हमें चाहिए डाइजेशन के लिए या लिवर की फंक्शनिंग के लिए या डाइजेशन किसी भी तरीके के हमें चाहिए, तो वो जब प्रॉपरली डाइजेशन नहीं हो पाती, प्रॉपरली ऑक्सीजन हमें नहीं मिल पाती, तो उससे धीरे धीरे हमारा जो ब्लड में लिपिड्स का जो है वो उसकी रेंज बढ़नी शुरू हो जाती है।
जी।
जब लिपिड्स बढ़ने शुरू हो जाएंगे तो हमारी आर्टरी जो ब्लड है वो थिक होना शुरू हो जाता है।
जी।
तो कोई चीज़ है वो आराम से बहन बहनी है कि, क्योंकि नर्व्स, मैं कल कोशिश करूँगी कि मैं इमेज दिखाऊं नर्व्स की, तो वो इतनी छोटी सी जगह से उन्होंने निकलना है ना ब्लड ने।
हम्म।
जब वो थिक हो जाएगा तो एक्चुअली उसको हार्ड होना पड़ता है, हार्ड हो जाएगा तो वो फ्लो प्रॉपर नहीं हो पाएगा।
जी।
तो जो ब्लड हमारा जो ब्रेन का बैरियर है, ये हार्ट वगैरह की बातें हम बाद में लेंगे, अब आज हम लोग जो ब्रेन पे मेन फोकस कर रहे हैं, तो जो ब्रेन का एक बैरियर होता है जहाँ से ऑक्सीजन और ब्लड की सप्लाई जाती है हमें, वहाँ पे जो उसके एक मैश होती है जहाँ से ये ब्लड हमें ब्रेन को जाता है, तो वहाँ पे क्लॉगिंग होनी शुरू हो जाती है। अब कोई चीज़ हमें जैसे अ, समझने के लिए मैं सोचूं कि जैसे हम लोग चाय पत्ती चाय छन्नी लेते हैं, तो चाय छन्नी में छोटे छोटे पोर्स होते हैं, वो with the passage of time आप देखोगे चाय उसमें छन छन्नी में फंसनी शुरू हो जाती है, पूरी चाय नहीं निकल पाती।
जी, जी। जी।
तो सेम लगा लो कि हमारा जो ब्रेन का जो वो बैरियर है वहाँ पे ऐसे ही क्लॉगिंग होनी शुरू हो जाती है। तो जब क्लॉगिंग,
तो इससे कई कई समस्याएं सामने आती हैं। और इसी के साथ हमारे एक कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, मुरारी हमारे साथ फतेहाबाद से जुड़ गए हैं।
क्योंकि ब्लड नहीं जा पाएगा, है ना। हाँ।
जी, कहिए क्या समस्या है?
जी नमस्कार जी। जी।
नमस्कार जी।
हाँ जी डॉक्टर साहब, ये ऐसे है जी, अब ये फ़ोन और ये टीवी इनके बगैर रह तो नहीं सकते क्योंकि आज का टाइम ऐसा आ गया है। तो ये फ़ोन कितनी देर यूज करना चाहिए या कैसे यूज करना चाहिए, इसके बारे में कोई जानकारी दीजिए, आपका धन्यवाद होगा।
हाँ जी। हाँ जी, अ, बिल्कुल सही कह रहे हैं, मैं भी यही मानती हूँ मैं कि हम लोग इसके बगैर नहीं रह सकते। और अगर सेम चीज़ मैं पहले भी मैंने बोली है कि अगर हम लोग नहीं भी यूज़ करते still we are under the influence क्योंकि अगर मैं नहीं फ़ोन ले रही तो मेरे आसपास तो सारी जगह रेडिएशंस हैं ही ना। तो ऐसा नहीं है कि कोई भी इनके इफ़ेक्ट से बच सकता है। बट ये है कि वो डायरेक्ट नहीं है, वो इनडायरेक्ट हम लोग इन्फ्लुएंस में आ जाते हैं उसमें रेडिएशंस के, ठीक है? क्योंकि वायर्स तो सब जगह निकल ही रही हैं, आज की डेट में कोई भी घर ऐसा नहीं होगा जहाँ पे रेडिएशंस नहीं है। अगर हम लोग नहीं भी कर रहे तब भी। तो आ, मैं बोल बोलती हूँ कि आप बहुत लंबे समय तक आप मोबाइल पे मत रहिए। अगर आपने यूज़ भी करना है तो जैसे एक घंटे में आप पाँच या दस मिनट मैं बोलूँ कि यूज़ करो और पाँच मिनट भी मेरे ख्याल काफ़ी ज़्यादा है पर मुझे बोलते हुए ऐसे लगता है कि कोई इंसान एक घंटे में पाँच मिनट करेगा नहीं करेगा। <laughs> अच्छा क्योंकि इतनी एडिक्शन हो चुकी है तो वो जितना जितना हम लोग धीरे धीरे खुद को कंट्रोल कर पाए है ना? आ, मतलब की बात मुझे लगता है कि पढ़नी चाहिए, आपका जिस चीज़ में इंटरेस्ट है उस चीज़ को देखना चाहिए। जो फजूल की चीज़ें हैं उसमें टाइम नहीं लगाना चाहिए इंसान को, है ना? तो ये सारी चीज़ें हम लोग प्रिकॉशंस ले सकते हैं कि एक घंटे में आपने पाँच या दस मिनट आपने देख लिया और फिर आपने रिलैक्स किया, फिर आपने पाँच दस मिनट यूज़ किया तो रिलैक्स किया। और लैंडलाइन का मुझे लगता है ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए, एटलीस्ट लंबी कॉल्स मैंने देखा लोग आधा आधा पौना पौना घंटा फ़ोन पे बातें करते हैं, तो वहाँ पे मैं ये ज़रूर रिकमेंड करूँगी कि वहाँ पे लैंडलाइन यूज़ करो, वो इतनी ज़्यादा नुकसानदायक नहीं है। और अगर यूज़ भी करना है तो आप हैंड्स फ्री किट जो इसमें होते हैं आप लगा के प्लग करके फिर आप यूज़ करिए रादर देन डायरेक्ट आप इससे कॉल करने के लिए। ये हम लोग जितनी प्रिकॉशंस ले सकते हैं वो लेनी चाहिए हमें।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो मैम, बहुत ही गंभीर ये समस्या है कि डायरेक्ट नहीं तो इनडायरेक्ट हम इन रेडिएशन के संदर्भ में आते हैं, इनकी कांटेक्ट में हम आते हैं।
बिल्कुल।
तो मैम, ऐसी क्या सावधानियाँ हैं कि जो बरती जाए ताकि अगर हम इन रेडिएशन से बच सकें?
और देखिए, एक तो मैंने कल भी बताया था वो पायस ऑयल है, आप उसको यूज़ करें क्योंकि वो उसकी ना जो अरोमा है वो आपके माइंड, जो इलास्टिसिटी की मैं बात कर रही थी, वो आपकी जो इलास्टिसिटी है उसको रिटेन करता है।
जी।
मॉइस्चर की ज़रूरत है, वात प्रकोप जैसे मैंने बताया तो मॉइस्चर की ज़रूरत है। उसके लिए मैं बताती हूँ कि आप नाक में बादाम रोगन ज़रूर डालिए। अगर बादाम रोगन किसी के पास नहीं है तो वो गोघृत यूज़ कर सकते हैं, गाय का घी है, देसी घी है, वो यूज़ कर सकते हैं। बट किसी ने भी ठंडा नहीं यूज़ करना, कहीं कल बोलेंगे कि मैम ने बताया था, तो वो ठंडा नहीं यूज़ करना। घी अब आपने कभी भी यूज़ करना है तो उसको ल्यूक वार्म करके, हल्का सा गर्म करके आपने यूज़ करना है, तो वो आपको नहीं तो जब ठंडा यूज़ करते हैं तो कई बार साइनस की प्रॉब्लम हो जाती है, तो ल्यूक वार्म करके आपने उसको यूज़ करना है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और सुबह मॉर्निंग में एक्सरसाइज करें, लॉन्ग वॉक करें, आप दस पंद्रह मिनट ज़रूर टहलें, अनुलोम विलोम करते हैं आप अगर हम लोग, तो उससे भी हमारी जो रिटेन कर सकते हैं हम लोग ज़्यादा देर तक। और एक चीज़ और जो मैं बोलना चाहूँगी यहाँ पे कि आइज़ की भी एक्सरसाइज करनी चाहिए।
आइज़ की रोटेशंस हैं, लेफ़्ट साइड, राइट साइड, ऊपर और नीचे, ये रोटेशन ज़रूर करनी चाहिए सो that आपकी आइज़ की जो मसल्स हैं वो टोन्ड अप रहें।
जी। जी, तो इसी के साथ ही आपने अ, सावधानियाँ बताई कि घी का इस्तेमाल किया जाए, सील गरम करके घी का इस्तेमाल किया जाए।
हम्म। हम्म।
अ, मैम, कई बार आप जिस तरह से अभी आप हमारे पहले दर्शक को भी बता रही थी कि कम से कम 5 या 10 मिनट के लिए फ़ोन का इस्तेमाल किया जाना चाहिए।
हाँ जी।
कई बार देखा जाता है कि हम रात को सोते हैं तो फ़ोन का तो हम इस्तेमाल नहीं करते हैं, लेकिन हम तकिए के नीचे अपने फ़ोन को रखते हैं या फिर थोड़ी सी दूर पर फ़ोन को रखते हैं, तो क्या तब भी रेडिएशन हमें प्रभावित करती है?
वो तो मैंने बताया कि no one is you know कि कोई भी इंसान उनकी रेडिएशंस के वो उससे परे नहीं है।
जी। जी।
तो बट ये कि वही जितना आप प्रिकॉशंस ले सके उतना आपके लिए बेस्ट है ना। फ़ोन जैसे है, फ़ोन आप दूर रख के सोइए, आप उसको बिल्कुल अपने पास हो और बिल्कुल रात को ज़रूर साइलेंट करके सोइए फ़ोन, सो that वो जो अगर वाइब्रेशन पे भी रखते हैं तो वो जो वाइब्रेशंस हैं वो भी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करती हैं आपके माइंड को।
जी। जी।
तो या तो या तो उसको ऑन करके स्पीकर पे रखें या फिर उसको आप साइलेंट पे करें। वाइब्रेशंस वो दोनों से ही खतरनाक है।
जी बिल्कुल, फ़ोन को वाइब्रेशन से हटाएँ, फ़ोन को साइलेंट पर रखें और उचित दूरी पर फ़ोन को रखें ताकि आपकी नींद जो है वो ख़राब ना हो, क्योंकि नींद भी एक प्रक्रिया है आपकी बॉडी को रिलैक्स करने के लिए।
बिल्कुल री रिलैक्स एंड रीजुविनेट करने की, आपके जो सेल्स डैमेज हो चुके हैं पूरे दिन में, वो वियर टीयर जो आपकी है रात को वो फुलफिल होती है।
जी बिल्कुल। जी, हम बात कर रहे थे कि वात का भी इससे कहीं ना कहीं संबंध है, तो इसके बारे में विस्तार से बताइए।
हाँ, मेनली तो वात ही है जो अ, हमारी जो वात प्रकोप हो जाता है जब हम लोग एक्सेसिव यूज़ करते हैं किसी चीज़ का भी, तो वात मेन रीज़न आ जाता है श्रिंकिंग के लिए, मेन वात रीज़न आ जाता है क्रैकिंग के लिए। आपके जो मसल्स जो जैसे मल्टीपल स्क्लेरोसिस है या कोई भी पैरालिसिस है या कहीं पे भी हमें स्ट्रोक हो जाते हैं, तो वो इसीलिए होते हैं कि अ, इसको मैं बड़ी सिंपल सी लैंग्वेज में समझाना चाहूँगी। यहाँ पे अ, जैसे हम लोग इलेक्ट्रिसिटी है ना, इलेक्ट्रिसिटी की वायरिंग होती है, तो ऐसे ही हमारे दिमाग में भी बहुत ज़्यादा वायरिंग हुई हुई है, मतलब अ, इस, इसकी नर्व्स की, ठीक है।
जी, जी।
तो जैसे वो शॉर्ट सर्किट आपने देखा होगा ना कि यहाँ पे एक हल्का सा वो उसके ऊपर फिर हम लोग ब्लैक टेप लगा देते हैं, उसकी इंसुलेशन दोबारा कर देते हैं।
जी।
वो इंसुलेशन ही है जो हर चीज़ की, हर, हर चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अगर वो हेल्दी रहेगी तो आप ब्रेन की कोई भी दिक्कत नहीं आ सकती आपको, ना पैरालिसिस, ना कोई एंग्जाइटी, ना ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आपको आएगी। पर वहाँ पे वो जो हमें इंसुलेशन है, या हम लोग सोचें कि वो जो वायर की ऊपर के रबड़ होती है, उसको हमने इंटैक्ट रखना है।
जी।
So that is the only you know के प्रिकॉशन हम लोग उसको कैसे हम लोग उसको हेल्दी रख सकते हैं ऑक्सीजन की इंटेक बढ़ा के जो हम लोग गोघृत बताते हैं उसको नाक में डालते हैं तो उससे ये सारा जो हमारे साइनसेस हैं ना वो सारे हेल्दी रहते हैं।
तो यानी कि छोटे-छोटे जो नुस्खे हैं, जिस तरह से नाक में बादाम की 2-3 बूंदें डाल ली या फिर घी लगा लिया, तो ये छोटे-छोटे नुस्खे हैं जिससे आप काफ़ी ज़्यादा गंभीर समस्याओं से बच सकते हैं।
बादाम रोगन और हम्म हम्म।
और इसी के साथ एक बार फिर से ये ज़रूरी सूचना आपको दे रहे हैं कि आप फ़ोन लाइन के ज़रिए हमारे साथ जुड़ सकते हैं, नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। तो इसी के साथ जिस तरह से अभी हमने मोबाइल फ़ोन पर बेसिकली फोकस किया, लेकिन आज देखा जाता है कि किचन में भी जो महिलाएं हैं ज़्यादातर मिक्सी का इस्तेमाल करती हैं या फिर ग्राइंडर का इस्तेमाल करती है, तो कहीं ना कहीं उनसे भी रेडिएशन निकलती है।
अ, नहीं वो उतनी ज़्यादा हार्मफुल नहीं है वो क्योंकि वहाँ पे एक मैकेनिकल सा सिस्टम आ जाता है वहाँ पे रेडिएशंस का इतना ज़्यादा नहीं है।
जी।
माइक्रोवेव ज़रूर हमारे लिए डेंजरस है हानिकारक है। माइक्रोवेव की जो वो जो हीटिंग जो उसका जो प्रोसेस है वो वे, वेव्स निकलती हैं उसी से हीट आती है। तो
लेकिन आज के समय में तो देखा जाता है कि महिलाएं ज़्यादातर आदी हो गई हैं माइक्रोवेव का इस्तेमाल करने के लिए।
बट that is dangerous वो जो डेंजरस है।
जी।
और धीरे धीरे मैंने देखा है कि हम लोग जिन चीज़ों को अडेप्ट कर रहे हैं बाहर के लोग उन चीज़ों से उतना दूर जा रहे हैं। अच्छा मैं एक चीज़ और नोटिस कर रही थी मतलब जैसे अ, मैंने बाहर बहुत लोगों को देखा है यूएसए में और लंदन में लास्ट टाइम मैं गई तो वहाँ पे मैंने देखा कि ये लोग इतनी भाग दौड़ करते हैं इतने उनका जो सारा सिस्टम बहुत ज़्यादा हेल्दी रहने की कोशिश करते हैं but still they are not healthy.
जी।
मतलब ये चीज़ मुझे क्योंकि आयुर्वेद के जो हम लोग जो गाइड करते हैं कि मॉर्निंग में आपने ये इस टाइम पे ब्रेकफास्ट करना है इस टाइम पे आपको लंच करना चाहिए इस टाइम पे आपको डिनर करना चाहिए।
जी, प्रॉपर एक दिनचर्या होती है कि इस वक्त खाना खाया जाए, इस वक्त फ़ोन का इस्तेमाल किया जाए।
हाँ तो वो लोग उसको फॉलो हाँ। हाँ।
अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपसे प्रश्न किया था कि महिलाएं जो हैं वो किचन में ग्राइंडर का इस्तेमाल करती है, मिक्सी का इस्तेमाल करती है, लेकिन आपने बोला कि इतनी ज़्यादा रेडिएशन उनसे नहीं निकलती है।
उससे नहीं निकलती हाँ।
तो ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिससे सीधे तौर पर ज़्यादा रेडिएशन निकलती है?
देखो एक तो माइक्रोवेव मैंने बताया है आपको और एक अम, अ, किचन में तो सिर्फ यही है बट किचन में एक चीज़ और जो है ज़्यादा डेंजरस वो ये है कि लेडीज़ को गैस के पास मोबाइल का यूज़ मैंने रिस्की देखा है क्योंकि कई बार वो भी that can catch fire तो वो आग पकड़ लेता है दो तीन इंसिडेंट हाँ उनको मोबाइल हाँ मोबाइल नहीं पास रखना चाहिए।
जी। यानी कि आग लगने की भी कई बड़ी वजह देखी जाती है कि मोबाइल फ़ोन के अगर हम मोबाइल फ़ोन को गैस के पास इस्तेमाल करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा संभावनाएं रहती हैं कि आग लगती है और रेडिएशन भी कहीं ना कहीं आपको प्रभावित करती हैं।
बिल्कुल एंड वो जो लेडीज़ ने खाना बनाना है ना।
और इसी के साथ एक और इसी के साथ एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, शिवानी। तो कहिए क्या समस्या है?
साहब से मैं पूछना चाहूँगी डॉक्टर साहब एक नींद ना आने की समस्या हो रही है बहुत ज़्यादा रात तक देर तक नींद नहीं आ रही है।
ओके आपकी एज कितनी है मैम?
अ, मेरी एज है ट्वेंटी सिक्स।
ट्वेंटी सिक्स आपको कोई स्ट्रेस है क्या? इतनी छोटी एज में ये प्रॉब्लम हो रही है?
नहीं मैम स्ट्रेस नहीं है किसी भी तरह का स्ट्रेस नहीं है पर नींद ना आने की समस्या हो रही है।
हम्म, कोई तो रीज़न होना चाहिए, है ना? और या तो आप सोचते बहुत हैं, या आपकी सेंसिटिव प्रकृति है, आपकी नेचर ज़्यादा सेंसिटिव है कि कोई भी चीज़ का आप मंथन करते रहते हैं ना, मन में जिसको सोचना बोलते हैं कि आप मन ही मन कोई भी चीज़ बहुत ज़्यादा सोचते हैं।
तो मैम हम क्या कर सकते हैं इसके लिए मतलब क्या उपाय करें कि हम सो सके?
इसके लिए आप मेडिटेशन करो मैम, आपके लिए सबसे बेस्ट चीज़ जो है, आपको कुछ भी नहीं करना, एक तो नाक में बादाम रोगन डालिए, लुब्रिकेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, नींद तभी नहीं आती हमें।
मैम बादाम रोगन जो है नाक में डालें?
बिल्कुल नाक में डालना है और दस ड्रॉप्स आपने दूध में डाल के भी लेनी है।
ठीक है मैम ठीक।
आप सोचो कि आपके लिए सिर्फ यही एक मेडिसिन है जो सबसे ज़्यादा और जल्दी आपको इफेक्ट देगी। और साथ में आप मेडिटेशन करने की कोशिश करिए, आप अपने माइंड को स्टेबल करने की कोशिश करिए। आपका माइंड बहुत ज़्यादा एक्टिवेटेड है और बहुत ज़्यादा वो वर्क कर रहा है, है ना, तो उसको रिलैक्स कीजिए थोड़ा सा किसी भी तरीके से।
ठीक है मैम।
जी, बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो आपने बात की कि मेडिटेशन अगर की जाए तो नींद आ जाती है। ये वैसे हमारे विषय से थोड़ा-सा अलग है, लेकिन क्या मैं ये जानकारी आपसे ले सकती हूँ कि मेडिटेशन दिन में कितनी बार करनी चाहिए और कितने मिनट के लिए करनी चाहिए?
सी मैं, मैं कभी किसी को किसी चीज़ के लिए फोर्स नहीं करती।
जी।
मैं ये कहती हूँ कि जब भी आपको कंफर्टेबल हो, मतलब हर इंसान का आज की डेट में इतना रूटीन टाइट रहता है ना, तो अगर मैं एक डिसिप्लिन लगा दूंगी तो लोग उतना भी नहीं करेंगे।
जी, जी।
तो मैं हमेशा ये अ, मतलब एक छुट्टी देती हूँ कि जब भी आपको कंफर्टेबल है तब आप अपने लिए ज़रूर टाइम निकालिए, है ना। दिन में दस मिनट या आधा घंटा मैं बोलूँ कि अपने लिए ज़रूर इंसान को टाइम रखना चाहिए। तो उस टाइम भी आप अनुलोम विलोम सबसे बेस्ट है एक्सरसाइज, जिससे ऑक्सीजन अंदर जाती है। तो ऑक्सीजन मेनली मॉर्निंग में ज़्यादा हमें फ्रेश मिलती है, बाकी दिन में पॉल्यूट हो जाती है क्योंकि इतना पॉल्यूशन हमारे बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो अनुलोम विलोम अगर तो हाइपरटेंशन है आपको, है ना, तो, तो आपको लेफ़्ट साइड से शुरू करनी है, चंद्रमा नाड़ी से शुरू करनी है।
जी। जी।
और अगर जैसे लेडीज़ हैं, लेडीज़ को कई बार बीपी लो रहता है या उनको छोटी-छोटी बातों पे इरिटेट रहती हैं और डिप्रेशन रहता है, तो उनको राइट साइड से शुरू करनी चाहिए।
हुँ। जी।
राइट is सूर्य नाड़ी, लेफ्ट इज़ चंद्रमा नाड़ी।
जी।
तो मतलब अग्रे-, अग्रेशन है तो लेफ्ट यूज़ करना है हमें, और अगर हमें डिप्रेशन है तो हमें राइट से ही, अ, अनुलोम विलोम शुरू करना चाहिए।
जी।
यहाँ से हम लोग जैसे शुरू करते हैं राइट साइड से, और लेफ्ट साइड पे हमने एक छोड़ दी और फिर लेफ्ट साइड से लिया और राइट साइड से छोड़ा, तो this, this is counted as one, एक ये काउंट हुआ है।
ji.
ऐसा मिनिमम दस टाइम्स आपने करना है। दस बार से शुरू करें आप, फिर जैसे जैसे आपको अच्छा लगता जाएगा, क्योंकि इससे इतनी अच्छी फीलिंग आनी शुरू हो जाती है आपको, आप हेल्दी रहना शुरू हो जाते हो एंड फिफ्टी परसेंट आपकी प्रॉब्लम जा, चली जाती हैं। तो नेचुरली इंसान को जब किसी चीज़ से फ़ायदा होता है तो अपने आप ही करना शुरू कर जाते हैं।
जी।
तो 10 मिनट 10 गिनती 10 से शुरू करोगे तो अपने आप ही बढ़ता जाएगा।
जी, हम बात कर रहे थे रेडिएशन की। एक वक्त था 19वीं अ, सदी में अगर देखा जाए तो हमारे पास फ़ोन नहीं थे और हम फ़ोन वगैरह से ज़्यादा दूर रहते थे।
हम्म।
तो आज जो छोटे-छोटे बच्चे हैं, कहीं न कहीं देखा जा रहा है कि आजकल माँ-बाप उन्हें बचपन में ही हाथ में फ़ोन थमा देते हैं और बच्चे आदी हैं कार्टून्स देखने के, अगर उन्हें टीवी पर देखने के लिए नहीं मिल रहे हैं तो वो फ़ोन पर YouTube पर देख रहे हैं।
हम्म।
तो कहीं न कहीं वो भी उन्हें प्रभावित करती हैं।
बिल्कुल, देखो कोई भी चीज़ मैं मैं यहाँ पे थोड़ा-सा मतलब ये बोलना चाहूँगी कि बच्चों को अगर आपने कार्टून देखने देने हैं और देखने देने भी चाहिए, मतलब कार्टून उतने बुरे नहीं होते <laughs> क्योंकि मैंने बहुत कार्टून देखे हैं, तो वो आपको एक सीख भी ज़रूर देते हैं। बट पेरेंट्स को साथ में जैसे आज की डेट में मैंने देखे ना कोई हिंदी वाले जो है होते हैं ना, वो मतलब लैंग्वेज इतनी अ, अजीब सी इस्तेमाल करते हैं ना, वो नहीं होनी चाहिए।
जी।
तो मुझे लगता है कि उस चीज़ को थोड़ा-सा वॉच करना चाहिए पेरेंट्स को कि वो अ, कोई भी अ अ, मतलब अ, टपोरी टाइप लैंग्वेज मैंने देखा है कि कई कार्टून्स वो <laughs> I won't name any cartoon here because मतलब वो अच्छा नहीं होगा। बट मैंने देखा है कि बहुत सारे कार्टून्स ऐसे हैं जो मैं हमेशा अपने बेटे के साथ देखती हूँ, तो they are inspiring वो बच्चों को हेल्प करने की प्रेरणा देते हैं। वो देखते हैं कि कोई प परेशान है तो उसको आपको हेल्प हेल्प कैसे करनी है, किसी को कोई चीज़ सिखानी है, तो वो बहुत सारी चीज़ें सिखाते भी हैं।
जी।
बट बट लैंग्वेज का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। मुझे लगता है कि वो एक इशू है और मैं कहती हूँ कि टीवी पे देखने दो बच्चों को और उसका टाइम फिक्स करो आप 1 या 2 घंटे जो भी एक सुबह शाम अ, उस चीज़ को आप ज़रूर थोड़ा वॉच करें।
हाँ, जी, तो एक टाइम होना चाहिए और आज के इस पूरे कार्यक्रम में हमने बात की कि रेडिएशन किस तरह से हमें प्रभावित करती है।
हाँ।
इसके साथ ही एक सामाजिक हमने मैसेज भी लिया है कि कार्टून्स अगर बच्चों को देखने दिया जाए तो इसमें कोई गुरेज़ नहीं है, लेकिन एक सिलेक्शन होनी चाहिए कि कोट को कौन से कार्टून देखने चाहिए, क्योंकि आजकल भाषा बड़ी अभद्र यूज़ की जाती है।
नहीं। सिलेक्शन में पेरेंट्स को करनी चाहिए। हाँ। बहुत ज़्यादा मतलब वो बच्चों के लिए नहीं है वो लैंग्वेज जो वो लैंग्वेज यूज़ करते हैं एंड वो एक अ, मुझे तो लगता है कि पेरेंट्स को इस पे एक ज़रूर कुछ ना कुछ वो रिएक्शन देना चाहिए कि कि छोटे बच्चों को ही ऐसी लैंग्वेज दिख अ, बीड़ू ये वो ऐसी लैंग्वेज है मतलब बिल्कुल ज़रूरी है।
जी। जी, जी, बिल्कुल। जी। जी। तो यानी कि बच्चों पर लगाम लगा के रखनी चाहिए कि ये वाला कार्टून देखा जाए, ये वाला ना देखा जाए। बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ बने रहने के लिए।
Thank you, thank you.
नमस्कार।
क्योंकि इसमें ऐसे बोलते हैं ओ बीड़ू तू।